कि वहीं पर फैसला ये सारा हो जाना चाहिए ये चीज अब बिल्कुल परदास्त नहीं होगी चोड़ेंगे नहीं किसी को द्यान रहन अगर किसी भाई किसी बैब किसी बेटे को हमारे को दिक्कताई तो हम ऐसा जवाब देंगे बीट जाएंगे और देते हाँ है और देते रहेंगे उत्तर परदेश इसका फूलत परूफ है कि योगी जी घते ही मिन्दु यवाईनी और ऐसे दिल्ली में भी घटेत हो चुकी है जादा नहीं कहते होए अगर हमें जाना पड़ता है अब हमें बनलब घड़ भी जाएंगे भीके तरे घर पे भी जाएंगे और हम इड़ का जवाब इस तरह हम देखने जल्शक है जो लोग है यो जो जादी जो लोग है जो जो लव जिहाद फेला रहें पूरे देश में उनके लिए एक मैसेज देना चाहता हूँ के हिंदू यववाहिनी अब मैदाने में है अगर किसी जहादी ने अगर को झाओ किया पूरे डेस में, डिल्ली को नहीं पूरे रेस में तो उसको हिंदू या वाहीन सजा देगी, अब तक हमसे सरकार के उपर सोचते हैं कि सरकार सजा देगी, लेकिर आफमने सोच लिया कि अगर हमारी मावेन को अगर कोई आजमी चेड़ेगा या उसको कोई हानी पहुचाएगा तो सेम हम उसको सजा देंगे कि यह महावी जो सरकार है वो भारती जंदर पाल्टी की सरकार है वो हिंदुत के लिए नहीं पूरे देश के लिए काम करती है उन्होंने जो उचितकारवाई करनी है वो करनी है लेकिन हमारी या पूरी हिंदु वाईनी की एक मांग है कि उनको जल्दी से जल्दी फासी मिलनी चाहिए देखिए सारी सबस्ट्या की जड़ा वो जिहाद है और आप जानते हैं चाहिए लैंड जिहाद हो चाहिए वो लव जिहाद हो और चाहिए वो अपना और भी भाईचारा बनाके वेक्टू बुनाने का काम कर रहे हैं हर बारी टारगेट कुरूअ होता है सिर्फ हिंदू टारगेट होता है। चाये कशमीर में हो कर्मारी में हो। मैं कहना चाहता हूं इस हमें तो कि रेगा स हृथ करेकार कारे करें है। पर्म्तु इसका सिरफ वए इक छो यह गोली की मार्तों मुह क stric to make sale oug के अंदर भी फास्ट्रेक कोट के जरीए बहुत तुरंत कारवाई होनी चाहिए और जो भी हमारे बेटी और के साथ में इस तरह से हुआ है बहुत गलत हुआ है और आगे एक कड़ा दूसरे समाज को हिंदू समाज के अलावा जो और समाज है जिसे मैं मुस्लिम समाज बोलू की है कि हम मेरे साथ में इस तरह हमत करो मैं नहीं जाओंगी उसको जबड़ेस्ति उरुन उठाया नहीं गई तो गोली मारा तो इस परकार आगे से इस तरह कोई भी कारवाई कोई भी हमत ना कर पाए हिंदू की बेटी के खिलाव जैसर कपिल कुमार सिंग है देखिए यह है और इसी तरह के कांड होते रहे हैं हमारे देश में अभी तक क्या होता था कांग्रेस सरकार थी पहले हमारे यहां पे तो वह इन चीजों को बढ़ावा देती भी जब से पीम योगी तो मोदी और योगी जी आए हैं वो इसके खिलाब कुछ वो कर रहे हैं और हमारी और ना कोट ना जर्ट फैसला उंदा स्पोर्ट ऐसा कानून बनना चाहिए कि इमेडेट उनको गोली मार देनी चाहिए यह ऐसा कानून होना चाहिए यदि ऐसा होने लगा तो यह गतना होने को दूर-दूर को नहीं मिलेगी मेरा नाम सज्जे सनातनी है मैं दिल्ली से हुए और जो अभी एक बेटी के साथ वह उसको गोली मार दी गई और लव्यास बताया है तो क्या कहना चाहिए देखिए हिंदू युवावानी को जनतर मंतर पे क्यो आना पड़ा इसका कारण सिर्फ एक ही है कि वो बेटी कमजो जब भी बेटी को मारा जाता है जब भी बेटी को जलाया जाता है लव जिहाद के नाम पर आज जरूरत है इस लव जिहाद को खत्म करने के लिए एक सक्त कानून बनाया जाए आज एसी कमरों में बैठके सिर्फ निंदा कर देने से काम नहीं चलेगा बहरत के प्रदान मंत जी से उत्तर प्रदेश के मुख्य मंत्री योगी अधित नात जी से हाथ जोड़ कर एक अपील करना चाहता हूँ भारत देश की बेटिया कब तक लब जहाद के नाम पर ऐसे ही बलिदान होती रहेंगी ऐसे ही कुर्बान होती रहेंगी यह कौन है लब जहादी इनको बना देने वाले कौन है यह गुलागार कौन है अरे जब एक देश के अंदर इसी देश के अंदर इसी संविधान के अंदर इसी कोट के अंदर सुप्रीम कोट के अंदर रातो रात एक कोट की एक फैसले की एक किसी भी जुर्म की सुनवाई हो सकती है तो निकीता के हत्यारों के ये रातो रात पोट को नहीं खुल सकती, क्यों नहीं 24 गंटे, 7 दिन, संडे, मंडे, इतवार, संवार को भी बैठके, 7 दिन में फैसला आए, और जिस गुनागार ने, जिस गुनागार ने, हमारी बहन को चोराए पे गोली मारी है, उस गुनागार के लिए उसी चोराए पे बना के वही रखाया जाए, यह हम मांग करते हैं, यह हिंदू यह वावानी की मांगे,